Hello everyone, welcome to another video from NCERT Biology Easy Tutorial. बच्चों, हम लोग पढ़ रहे थे chapter sorting materials into groups और अभी तक हम कई सारी प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ चुके थे, है ना। ऑब्जेक्ट्स की डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ की स्टडी हम लोग कर रहे हैं। तो इसके पहले वीडियो में मैंने आपको बताया था अपेयरेंस के बारे में, मटेरियल्स की अपेयरेंस, हार्डनेस और उनकी सॉल्युबिलिटी और इनसॉल्युबिलिटी के बारे में, ठीक है। तो आज जो फोर्थ प्रॉपर्टी हम स्टडी करेंगे मटेरियल्स की, वो है ऑब्जेक्ट्स में फ्लोट और सिंक इन वाटर। कि कुछ ऑब्जेक्ट्स ऐसे होते हैं, ऑब्जेक्ट्स या मटेरियल, जो कि जो है पानी में डूब जाते हैं, sink to the bottom, sink मतलब डूब जाना, okay. While other are some other materials which can float on the surface of water. आपने देखा होगा कि कुछ चीज़ें पानी में तैरती हैं और कुछ डूब जाती हैं। जैसे अगर आप सूखे पत्ते देखेंगे ना, सूखी पत्तियां जो होती हैं वो पानी में तैरती हैं, और जबकि आप पत्थर अगर पानी में डालेंगे तो क्या होगा, पत्थर पानी में डूब जाएगा, है ना। ऐसे ही कई सारे मटेरियल्स हैं, जैसे आप देखना कि चाबी की है वो डूब जाएगी, कॉइन आप डालेंगे वो डूब जाएगा, है ना। अगर हल्का लकड़ी का कोई टुकड़ा होगा तो वो पानी पे तैरेगा, है ना। तो ऐसे ही आप एक लिस्ट बनाना कि कुछ मटेरियल्स जो पानी में तैरते हैं उनकी और जो पानी में डूब जाते हैं उनकी, ठीक है। तो this is also a quality of objects and materials जिसके बेसिस पे हम मटेरियल्स को डिवाइड कर सकते हैं, ओके। नेक्स्ट प्रॉपर्टी जो है बच्चों वो है ट्रांसपेरेंसी। तो ट्रांसपेरेंसी का क्या मतलब होता है? ट्रांसपेरेंसी का मतलब है कि हमें कुछ ऑब्जेक्ट्स के आर पार दिखता है, ठीक है। तो ऐसे ऑब्जेक्ट्स या ऐसे मटेरियल जिनके आर पार हमें दिखता है उन्हें हम कहते हैं ट्रांसपेरेंट, ठीक है। और ये ट्रांसपेरेंट जो मटेरियल्स होते हैं, जैसे मैंने यहाँ लिखे हुए हैं आपको, ग्लास है, कांच, कांच मतलब मिरर और ग्लास डिफरेंस है, ठीक है। मिरर, एक मिरर होता है जिसमें हम शीशा, जिसमें हम देखते हैं चेहरा, है ना, वो नहीं। ग्लास, ग्लास यानी कि आपकी विंडो पे, खिड़की पे लगा हुआ होता है ना ग्लास, जो विंडो जो ट्रांसपेरेंट होता है जिससे आर पार दिखता है, उस ग्लास की बात हो रही है, ठीक है। तो ग्लास is transparent, transparent मतलब वो मटेरियल जिससे हम आर पार देख सकते हैं। पानी भी ट्रांसपेरेंट होता है, अगर आप कांच के ग्लास में पानी पी रहे हैं तो आप देखेंगे उससे आप, आपको उसके सामने की चीज़ें दिखती हैं। एयर, हवा is transparent and some plastic, कुछ ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक की शीट्स होती हैं, आप अपनी कॉपी को कवर करते हैं प्लास्टिक शीट से, ट्रांसपेरेंट वाली है ना, तो उनसे भी हमें आर पार दिखता है। तो ट्रांसपेरेंट मटेरियल्स क्या होते हैं, ऐसे मटेरियल्स जिनसे हम जिनके पार हम देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट मटेरियल्स जो होते हैं, कुछ ऐसे मटेरियल्स होते हैं जिन्हें हम कहते हैं ट्रांसलूसेंट। ट्रांसलूसेंट मटेरियल जैसे आपके पास पेपर, एक वाइट पेपर, जैसे ये वाइट शीट है, मैंने इस पर लिखा है, इसके आर पार आपको नहीं दिख रहा है ना, बट अगर इसी पेपर पे अभी मैं ऑयल, बटर या घी कुछ अच्छे से लगा दूंगी तो थोड़ी देर में आप देखेंगे कि इससे आपको धुंधला सा दिखता है आर पार, एकदम क्लियर तो नहीं दिखेगा बट थोड़ा सा धुंधला दिखेगा। तो ऐसे मटेरियल जिनसे बिल्कुल एकदम साफ तो आर पार नहीं देखा जा सकता बट हल्का सा धुंधला उनसे आर पार देखा जाता है, उनको हम ट्रांसलूसेंट बोलते हैं, ठीक है, ट्रांसलूसेंट मटेरियल्स। और इसका एग्जांपल बटर पेपर आता है, एक बटर पेपर, ऑयल पेपर इसके एग्जांपल हैं, ठीक है। ओपेक, ओपेक सब्सटेंसेस ऐसे सब्सटेंस होते हैं जिनसे कि आर पार आप देख ही नहीं सकते, लाइक कार्डबोर्ड, आपका कार्डबोर्ड है, नोटबुक है, डोर है, वॉल है, है ना, तो इन सब चीज़ों के आर पार हम नहीं देख सकते हैं, ठीक। तो ये ट्रांसपेरेंसी is a character, ये भी एक प्रॉपर्टी है मटेरियल्स की कि मटेरियल्स को हम क्लासीफाई कर सकते हैं into transparent, translucent and opaque. अब बच्चों अगला टॉपिक जो लास्ट टॉपिक है हमारे इस चैप्टर का, वो ये आता है कि why do we need to group materials, कि हम ये क्यों प्रॉपर्टीज़ हम पढ़ रहे हैं मटेरियल्स की और क्या ज़रूरत है हमको इन मटेरियल्स को जो है क्लासीफाई करने की, ठीक है। तो the main one and only reason जो है, जो कारण है कि हम मटेरियल्स को क्यों वर्गीकृत कर रहे हैं, क्यों हम इनको ग्रुप में डाल रहे हैं अलग-अलग on the basis of different properties, वो रीज़न है कि फॉर our convenience. क्या कन्वीनियंस मतलब सुविधा, हमारी सुविधा के लिए। किस सुविधा के लिए? Dividing materials in groups makes it convenient to study their properties. तो इन मटेरियल्स की, इन ऑब्जेक्ट्स की जो प्रॉपर्टीज़ हैं उनको स्टडी करना आसान हो जाता है अगर हम इनको अलग-अलग क्लासीफाई या ग्रुप्स में बांट लेते हैं तो, ठीक है बच्चों। ये चैप्टर यहाँ पे कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं with the exercise questions. Thank you for watching my video.